ऑल राइट गाइस तो क्या WrestleMania 40 से पहले ब्रॉक लेसनर डब्ल्यूडब्ल्यू के अंदर वापस आने वाले साथ ही साथ रॉक को कल स्मैकडाउन के ऊपर प्रोमो डिलीवर करने के बाद क्या कुछ प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, सारा कुछ इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो बस आप लोग अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले गाइस हम लोग बात कर लेते हैं कल रॉक ने जो स्मैकडाउन के ऊपर प्रोमो डिलीवर किया था उसके बारे में। तो देखो, रॉक ने कल कोडी रोड और सेथ रोलिंस के साथ जो उनकी फ्यूड चल रही है उसको नजर में रखते हुए एक बहुत ही कमाल का प्रोमो डिलीवर किया था, जो कि लोगों को भी काफी ज्यादा पसंद आया था। पहले रॉक ने माइक लेके एक प्रोमो कट किया था जिसपे उन्होंने कोडी रोड और सेथ रोलिंस के बारे में शॉट लिए थे। उसके बाद तो रॉक ने एक पूरा गाना ही डेडिकेट कर दिया था कोडी रोड और सेथ रोलिंस को, और भाई बहुत ही लिटरली कमाल कमाल के शॉट लिए थे वहां पे कोडी रोड और सेथ रोलिंस के ऊपर। कुछ वल्गर वर्ड्स भी वहां पे रॉक ने यूज किए थे, जिसके चलते हुए रॉक को बैक स्टेज से थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। वैसे देखो, रॉक को इस चीजों से ज्यादा कुछ फर्क पड़ता नहीं है, बस बैक स्टेज जो लोग हैं, जो क्रिएटिव हेड्स है, जो डब्ल्यू के अंदर बैक स्टेज लोग काम करते हैं, उनको थोड़ी सी रॉक की ये चीज पसंद नहीं आ रही है कि रॉक ने ऐसे वल्गर वर्ड्स यूज किया। फैंस की तरफ से भी थोड़ा सा उनको क्रिटिसाइज किया जा रहा है कि चलो भाई ठीक है, पर पीजीआर को यहाँ पे थोड़ी कंटिन्यू कर सकता है। आपको पता है कि डब्ल्यू के जो रूल्स है वो काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट हो गए हैं। सुपरस्टार्स को जो भी बोलना होता है उनको काफी सोच समझ कर और काफी ध्यान में रखते हुए वर्ड्स बोलने होते हैं। बट रॉक भाई अपने फ्लो में इतने ज्यादा खो गए थे कि उन्होंने बिल्कुल ऐसे वल्गर वर्ड्स यूज कर दिए जो मेरे ख्याल से अभी के एरा में तो बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। तो बस इसी चीज को लेकर बैक स्टेज जो डब्ल्यू के अंदर काम करते हैं वो लोग और थोड़े से फैंस रॉक को क्रिटिसाइज कर रहे थे कि भाई ये वो एरा नहीं है कि आप यहाँ वहां पे ये सब चीजें बोल दो। पर यार देखो, सच बताऊं, बेशक लोग थोड़ा सा रॉक को क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि रॉक ने ऐसी ऐसी चीजें वल्गर चीजें बोल दी कोडी रोड और सेथ रोलिंस के बारे में वल्गर शॉट ले दी, जबकि एरा भी वो नहीं है। और भाई जो ओल्ड डब्ल्यू फैन है जो काफी टाइम से डब्ल्यू देख रहे हैं, जैसे कि मैं भी काफी टाइम से डब्ल्यू देख रहा हूँ, पर्सनली भाई मैंने भी इस चीज को बहुत ज्यादा इंजॉय किया था, क्योंकि रॉक ने बिल्कुल वो ट्वेंटी और ट्वेंटी टेन वाले एरा की वाइब दिला दी थी। रॉक उस टाइम पे ऐसे किया करते। इवन सोशल मीडिया पे अभी एक फोटो भी वायरल हो रही है जहाँ पे टू थाउजेंड, टू थाउजेंड टेन और अभी के जो कल रॉक ने स्मैकडाउन के ऊपर प्रोमो कट किया, जो सॉन्ग वाला सेगमेंट था उनका, जो कि वो कॉन्सर्ट पहले रखा करते थे जब डब्ल्यू के अंदर वो रेगुलर बेसिस पे काम किया करते थे, वो वाली फोटो आप देख सकते हो जहाँ पे तीन डेकेड रॉक ने ये चीजें कंटिन्यू करी है। तो भाई ये कोई छोटी बात नहीं है। और सच बता रहा हूँ, जो लोग ये क्रिटिसाइज कर रहे हैं ना कि रॉक ने ऐसी वल्गर बातें कर दी, भाई ओल्ड डब्ल्यू फैन से पूछो कि उनके लिए ये चीज क्या वैल्यू रखती है। मतलब रॉक को हम सिर्फ इमेजिनेशन में ही जीते थे कि रॉक डब्ल्यू के अंदर कभी वापस आएंगे और फिर वो ऐसे सेगमेंट्स वगैरह कट करेंगे, फाइट वगैरह करेंगे। तो भाई अब जब ये चीज रियलिटी में हो रही है ना भाई, बता नहीं सकता इस चीज की क्या वैल्यू है। तो भाई मैं तो बस इतना ही बोलूंगा कि जो लोग भी रॉक को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, देखो पहली बात तो रॉक को इस चीज से बिल्कुल भी फर्क पड़ता नहीं है। और यार आप इंजॉय करो ना, रॉक जैसा बंदा इतना बड़ा इतना बड़ा सुपरस्टार डब्ल्यू का, इतना बड़ा हॉलीवुड का सुपरस्टार, वो ऐसी चीजें कर रहा है आके, तो भाई इस चीज को एंजॉय करो। थोड़े टाइम बाद तो हमको वैसे भी नहीं रॉक दिखने वाला है डब्ल्यू के अंदर, तो अभी जो चीजें चल रही है उसको एंजॉय करो, कहाँ क्रिटिसाइज करने में पड़े हो। अब वैसे मैं आपको इसमें एक चीज और बताता हूँ कि लोग सिर्फ कल के रॉक को प्रोमो को ही क्रिटिसाइज नहीं कर रहे हैं, बल्कि रॉक को जो अभी के टाइम में प्रीमियम बुकिंग दी जा रही है, इतना बड़ा सुपरस्टार उनको दिखाया जा रहा है, इतनी स्पेशल उनकी बुकिंग करी जा रही है, उसको लेकर भी लोग बैक स्टेज से खुश नहीं है। लोगों का कहना यह है कि भाई डब्ल्यू के अंदर अभी बहुत सारे ऐसे सुपरस्टार है जो कि बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, पर उनको अच्छी बुकिंग नहीं दी जा रही है, और रॉक को अभी आया रॉक और उनको इतनी प्रीमियम लेवल की बुकिंग दी जा रही है। अब देखो इसमें मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उनका कहना गलत है, उनका कहना भी ठीक है, काफी सारे सुपरस्टार हैं ऐसे जो काफी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं पर उनको अभी अच्छी बुकिंग नहीं मिल रही है, जैसे LA Knight, AJ Styles, Randy Orton काफी ये मेहनत कर रहे हैं पर अभी उनको इतनी अच्छी लेवल की बुकिंग नहीं मिल रही है जितनी रॉक को दी जा रही है। रॉक को बिल्कुल मेन पिक्चर में रखा जा रहा है। पर आप इसमें एक चीज समझो कि यार रॉक अपने प्राइम टाइम में, अपने एरा में वो चीजें कर चुके हैं जो उनको अब इतने ऊपर लेवल की बुकिंग मिल रही है। क्योंकि अब तो देखो रॉक के करियर के बस कुछ ही साल बचे हैं, कुछ ही साल तक हमको रॉक डब्ल्यू के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। बट आप ये चीज देखो कि रॉक अपने पहले करियर में वो चीजें कर चुके हैं, वो चीजें डिलीवर कर चुके हैं, वो प्रोमो डिलीवर कर चुके हैं, वो मैचेस डिलीवर कर चुके हैं जो उनको अब इस लेवल की बुकिंग दे रही है, अब उनको इस लेवल का इतना बड़ा सुपरस्टार दिखा रही है। और जो अभी सुपरस्टार डब्ल्यू के अंदर मेहनत कर रहे हैं, अभी उनको अच्छी लेवल की बुकिंग नहीं मिल रही है, वो रॉक पहले ही कर चुके हैं अपने 2000 और 2010 के टाइम पे। और ऊपर से रॉक हॉलीवुड के भी इतने बड़े सुपरस्टार है तो भाई मेरे ख्याल से तो रॉक की बुकिंग डिजर्व करते हैं। तो भाई जो भी लोग रॉक को इस चीज को लेकर क्रिटिसाइज कर रहे हैं, आप लोगों को ये चीज समझनी चाहिए कि भाई रॉक अपने पहले करियर में वो चीजें कर चुके हैं जो उनको अभी के टाइम में इतनी बढ़िया बुकिंग मिल रही है। तो मेरे ख्याल से तो रॉको को इस चीज के लिए क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए रॉक को। फिर से मैं बोल रहा हूँ कि रॉक का कुछ ही टाइम बचा है डब्ल्यू के अंदर, तो भाई एंजॉय कर लो, कहाँ क्रिटिसाइज करने के चक्कर में पड़े हुए हो। वैसे आप लोगों को रॉक का जो अभी के टाइम में डब्ल्यू के अंदर रन चल रहा है वो आपको पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है, या आप भी रॉक को क्रिटिसाइज कर रहे हो इस चीज के लिए मुझे कमेंट में जरूर बताना। फिलहाल हम लोग चलते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। और अगर आपको याद हो तो अब से कुछ टाइम पहले मैंने अपनी वीडियोस में आपको बताया था कि डब्ल्यू डब्ल्यू WrestleMania 40 के अंदर इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए मल्टी पर्सन लैडर मैच करवा सकती है। पर फिर आगे जाके हमको पता चला कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने WrestleMania 40 के अंदर लैडर मैच तो ऑफिशियल किया, पर वो टैग टीम चैंपियनशिप के लिए किया, ना कि इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए। और इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए हमको गुंथर वर्सेस सैमी ज़ेन के बीच में एक सिंगल्स मैच दिखाने वाली है W W at WrestleMania 40। पर अब जो करंट रिपोर्ट सामने निकल कर आई है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता दूं कि डब्ल्यू डब्ल्यू के यही ओरिजिनली प्लान थे कि वो WrestleMania 40 के अंदर इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए मल्टी पर्सन लैडर मैच करवाने वाली है। पर फिर पता नहीं डब्ल्यू डब्ल्यू के क्या प्लान चेंज हुए, उनके क्या माइंड में आई कि उन्होंने इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप की जगह टैग टीम चैंपियनशिप के लिए लैडर मैच ऑफिशियल कर दिया WrestleMania 40 के अंदर। वैसे मैच ये भी I am sure काफी अच्छा होने वाला, बस इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए जो डब्ल्यू डब्ल्यू के ओरिजिनली प्लान थे वो मैंने आपको बता दिया। वैसे टैग टीम चैंपियनशिप के लिए अभी तक डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक भी टीम ऑफिशियल नहीं करी है except Damian Priest and Finn Balor, क्योंकि ऑब्वियसली उनके पास तो चैंपियनशिप है, वो तो मैच में होंगे। बट इसके अलावा कौन कौन सी टीम होने वाली है लैडर मैच के अंदर वो अभी तक डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑफिशियल नहीं किया, जबकि इक्कीस दिन रह गए हैं WrestleMania के लिए। तो आपको क्या लगता है कि कौन कौन सी टैग टीम हमको इस मैच में देखने को मिल सकती है? वैसे कुछ फैंस ये भी स्पेकुलेट कर रहे हैं कि इस मैच के अंदर जेफ हार्डी और मैट हार्डी अपना रिटर्न करके पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जो कि हमने पहले भी WrestleMania के अंदर एक बार ये सीन देखा था जब जेफ हार्डी और मैट हार्डी ने रिटर्न किया था। तो कुछ फैंस फिर से वही चीज स्पेकुलेट कर रहे हैं कि शायद डब्ल्यू डब्ल्यू फिर से हमको ऐसा दिखा दे WrestleMania के अंदर। वैसे ये चीज होगी या नहीं होगी इस पर तो मैं कुछ नहीं बोलूंगा, बट एक चीज आपको बता देता हूँ कि मैट हार्डी का जो एईडब्ल्यू के साथ कॉन्ट्रैक्ट है वो इस मंथ खत्म हो चुका है और अभी तक मैट हार्डी ने आगे एईडब्ल्यू के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं किया। अब ये चीजें कहाँ हिंट कर रही है या कहाँ नहीं हिंट कर रही है वो आप लोग सोच लो, मैं इसके ऊपर ज्यादा कुछ बोलूंगा नहीं बस। बट इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए जो ओरिजिनली प्लान थे डब्ल्यू डब्ल्यू के वो मैंने आपको बता दिया है। हम लोग चलते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ और अगली अपडेट में गाइस हम लोग बात कर लेते हैं ड्रू मैकेंटायर के बारे में। तो ड्रू मैकेंटायर के फैंस के लिए काफी अच्छी गुड न्यूज है कि बैक स्टेज से काफी तगड़ा और काफी मैसिव सपोर्ट है ड्रू मैकेंटायर के लिए कि वो इस साल की WrestleMania 40 के अंदर सेथ रोलिंस को हरा के न्यू वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन बनने वाले। अब देखो आपको पता ही है कि ड्रू मैकेंटायर की स्टोरी क्या, उन्होंने ब्रॉक लेसनर को हराया था WrestleMania के अंदर, चैंपियनशिप जीती थी, बट वहां पे क्राउड नहीं था। तब से ही ड्रू मैकेंटायर के दिमाग पर आप कह सकते हो कि ये सनक चढ़ी हुई है कि उनको लोगों के सामने चैंपियनशिप जीतनी है, WrestleMania हो या कोई भी बड़ा शो हो, बस उनको लोगों के सामने एक चैंपियनशिप जीतनी है। बॉबी लैशली के अगेंस्ट उनको मौका मिला था WrestleMania के अंदर, वहां वो हार गए थे। रोमन रेंस के अगेंस्ट उनको मौका मिला था क्लैश एट द कैसल में, वहां भी वो हार गए थे, जबकि उनका होम कंट्री था वो तो। फिर सेथ रोलिंस के अगेंस्ट उनको क्राउन ज्वेल के अंदर मौका मिला, वहां भी ड्रू मैकेंटायर हार गए। और इस बार सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटीज है कि ड्रू मैकेंटायर फाइनली जो उनकी स्टोरी है क्राउड के सामने चैंपियनशिप जीतने वाली, वो इस बार फिनिश करने वाले हैं। और अगर ऐसे में बैक स्टेज से ड्रू मैकेंटायर के लिए ऐसा सपोर्ट है कि वो इस साल की WrestleMania के अंदर चैंपियनशिप जीतने वाले, तो आप कहीं ना कहीं कह सकते हो कि इस चीज की पॉसिबिलिटीज काफी ज्यादा हाई हो जाएंगी कि ड्रू मैकेंटायर चैंपियनशिप जीतने ही वाला है। हंड्रेड नहीं कह रहा हूँ क्योंकि ऑब्वियसली जो डिसीजन है वो तो अपर लेवल के लोग ही लेते हैं, बोर्ड ऑफ मेंबर्स या सीईओ वगैरह लेते हैं। बट अगर बैक स्टेज से सपोर्ट है, मतलब कि क्रिएटिव हेड्स हो गए बैक स्टेज में या जो डब्ल्यू डब्ल्यू के मैचेस वगैरह प्लान करते हैं, जो चीज इन्वॉल्व रहते हैं इन लोग इस चीजों में, वो लोग अगर ड्रू मैकेंटायर को सपोर्ट करे तो मतलब भाई बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज है कि ड्रू मैकेंटायर फाइनली अपनी स्टोरी फिनिश करके चैंपियनशिप जीतने वाले हैं लोगों के सामने। अब ड्रू मैकेंटायर के फैंस के लिए तो भाई देखो ये बहुत बड़ी गुड न्यूज है, बट कहीं ना कहीं सेथ रोलिंस के फैंस के लिए बहुत ही खराब न्यूज है, क्योंकि कोई भी सेथ रोलिंस का फैन नहीं चाहता कि भाई वो चैंपियनशिप हारे WrestleMania के अंदर, और ऐसे में जबकि उनकी स्टोरी चल रही है इतनी तगड़ी। पर वैसे अगर आप इसमें देखो तो सेथ रोलिंस को चैंपियनशिप की जरूरत है नहीं, क्योंकि चैंपियनशिप से अपर लेवल की स्टोरी चल रही है उनकी ब्लड लाइन के साथ। तो ऐसे में अगर वो चैंपियनशिप हार भी जाता है तो मेरे ख्याल से लोगों का जो फोकस है वो सेथ रोलिंस की ब्लड लाइन के साथ जो स्टोरी चल रही है उसके ऊपर ज्यादा रहेगा। और अगर ऐसे में फिर सेथ रोलिंस हारता है और ड्रू मैकेंटायर न्यू चैंपियन बनता है तो मेरे ख्याल से ड्रू मैकेंटायर के करियर के लिए तो एक बहुत ही अच्छा पुश होगा। और वैसे भी यार वो ये पुश डिजर्व करते हैं, काफी टाइम हो गया ड्रू मैकेंटायर हारे जा रहे हैं हर मैच, बहुत ही ज्यादा मेहनत और बहुत ही ज्यादा मुश्किल के बाद उनको ये मौका मिला है कि वो WrestleMania के अंदर अपनी जो स्टोरी उनकी चल रही है कोडी रोड से पहले उसको फिनिश कर पाए। तो बस यही था ड्रू मैकेंटायर को बैक स्टेज से काफी ज्यादा मैसिव सपोर्ट है कि ड्रू मैकेंटायर इस साल की WrestleMania के अंदर अपनी जो स्टोरी है उसको फिनिश कर लेंगे। एंड आई होप कि हमको न्यू एक चैंपियन देखने को मिल जाएगा WrestleMania 40 के अंदर। अब चाहे वो कोडी रोड बने रोमन रेंस को हरा के या फिर सेथ रोलिंस को हरा के ड्रू मैकेंटायर बने, न्यू चैंपियन देखने को मिलने वाला WrestleMania के अंदर, ये चीज बिल्कुल कंफर्म है। वैसे कोडी रोड और रोमन रेंस को लेकर क्या बैक स्टेज से सपोर्ट है ये भी मैं आपको बताऊंगा, बट इस वीडियो में नहीं, अगली वीडियो में उसके लिए अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट अपडेट की तरफ। और ये चीज हमको पता है कि WrestleMania 40 के अंदर हमको इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए गुंथर वर्सेस सैमी ज़ेन के बीच में एक सिंगल्स मैच देखने को मिलने वाला है। सैमी ज़ेन ने वो टूर्नामेंट जीता था, उसके बाद सैमी ज़ेन ऑफिशियल हो गए थे कि वो गुंथर को फेस करेंगे WrestleMania 40 के अंदर। तो डब्ल्यू ने नेक्स्ट monday night raw पे गुंथर और सैमी ज़ेन के बीच में ऑफिशियली कॉन्ट्रैक्ट साइन भी रखवा दिया। अब बेशक देखो ये सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग है, बट इस चीज में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि आपको पता है सैमी ज़ेन कितने एनर्जेटिक बंदे हैं और इतना स्ट्रगल करने के बाद उनको गुंथर के अगेंस्ट मौका मिला। तो भाई I am sure W W कुछ ना कुछ स्पेशल तो इस चीज में दिखाएगी। और हो सकता है कि चैड गेबल की इंटरफेरेंस भी हमको इसमें देखने को मिल जाए, क्योंकि थोड़ी बहुत ऐसी अपडेट्स आ रही है कि डब्ल्यू डब्ल्यू हो सकता है कि चैड गेबल को भी इस मैच के अंदर ऐड कर दे, और अगर ऐसा होता है तो हमको WrestleMania के अंदर एक ट्रिपल थ्रेट मैच देखने को मिलेगा इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए। और अगर भाई ऐसे में चैड गेबल ऐड होते हैं और वो चैंपियनशिप जीत जाते हैं तो मेरे ख्याल से भाई चैड गेबल के करियर के लिए इस टाइम तो इससे अच्छी कोई बात हो नहीं सकती है। बाकी देखते हैं नेक्स्ट monday night raw पे कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग है इनके बीच, क्या कुछ देखने को मिलेगा वो हमको नेक्स्ट monday night raw पे पता चली जाएगा। इसके अलावा डब्ल्यू डब्ल्यू ने आने वाले स्मैकडाउन को और मजेदार बनाते हुए रोमन रेंस और कोडी रोड का फेस ऑफ भी रख दिया, मतलब कि रोमन रेंस होने वाले हैं, कोडी रोड होने वाले हैं और वो आमने सामने होने वाले हैं। अब इसमें रॉक होंगे, सेथ रोलिंस होंगे, ये चीज अभी तक कंफर्म नहीं है, बट कोडी रोड और रोमन रेंस होने वाले हैं, ये चीज डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑफिशियल कर दिया। तो नेक्स्ट स्मैकडाउन भी बहुत कमाल होने वाला है और monday night raw भी हम श्योर काफी मजेदार होने वाला। वैसे रोड टू WrestleMania चल रही है, सारे ही शो डब्ल्यू डब्ल्यू बड़े करवाने वाली है, बट जो मेन फोकस है क्राउड का वो मेरे ख्याल से इस टाइम स्मैकडाउन के ऊपर ज्यादा है, क्योंकि वहां पे ब्लड लाइन की इतनी तगड़ी स्टोरी चल रही है। तो हम श्योर इनका फेस ऑफ भी हमको बहुत तगड़ा देखने को मिलने वाला। हो सकता है कि हाथापाई भी इनके बीच में हो जाए, क्योंकि ऑब्वियसली इनके बीच मैच है WrestleMania के अंदर, तो भाई लड़ाई तो जरूर देखने को मिलेगी स्मैकडाउन के ऊपर। अभी ना मिले, लास्ट स्मैकडाउन के ऊपर देखने को मिल जाए जो कि WrestleMania से पहले होगा, पर लड़ाई इनके बीच होगी, ये बात बिल्कुल आप लिख के ले लो मेरे से, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसे तो नहीं दिखा सकते कि इनके बीच सिर्फ बातें बातें हुई और उसके बाद डब्ल्यू डब्ल्यू ने सीधा मैच ही करवा दिया। रॉक को चाटा भी मारा था कोडी रोड ने, हो सकता है रॉक इसी चीज का बदला लेने के लिए कोडी रोड को नेक्स्ट शो पे फोड़ दे। तो भाई होने तो बहुत ज्यादा कमाल होने वाला नेक्स्ट स्मैकडाउन और monday night raw देखने में बहुत मजा आने वाला। हम लोग चलते गए अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल अपडेट की तरफ, जो कि ब्रॉक लेसनर के बारे में होने वाली है। और सच्ची यार, जब भी ब्रॉक लेसनर के बारे में हाल फ़िलहाल में मैं बात कर रहा हूँ, उनके बारे में कुछ अपडेट्स आ रही है, बताने में भी बहुत मजा आ रहा है और बात करने में भी बहुत मजा आ रहा है इसके बारे में, क्योंकि यार ब्रॉक लेसनर को लेकर काफी टाइम से कुछ अपडेट्स आ नहीं रही थी। लोगों ने ऐसा तक मान लिया था कि ब्रॉक लेसनर जो है वो डब्ल्यू के अंदर उनका सीन बिल्कुल खत्म हो चुका है, रिटायर ले चुके हैं वो। पर अब जो अपडेट्स निकल कर आ रही है उसके अकॉर्डिंग आप कह सकते हो कि काफी अच्छी खबरें आ रही हैं, थोड़ी बहुत है बैड न्यूज भी, बट अच्छी खबर भी आ रही है ब्रॉक लेसनर के बारे में। तो मैं जल्दी से आपको सीन बता देता हूँ। देखो, ब्रॉक लेसनर को डब्ल्यू ने वापस से जो सुपरस्टार वाली लिस्ट थी उसके अंदर ऐड कर दिया था, ये एक गुड न्यूज थी। इसके बाद से काफी सारी ऐसी स्पेकुलेशन, ऐसी रूमर्स, ऐसे अपडेट्स आ रहे थे कि ब्रॉक लेसनर जल्दी ही डब्ल्यू के अंदर वापस आने वाला है। इवन कुछ अपडेट्स तो ऐसी आ गई थी कि नेक्स्ट Monday Night raw पे ही ब्रॉक लेसनर डब्ल्यू के अंदर रिटर्न करने वाला है और उसके बाद अपनी रेसलमेनिया के अंदर जो फ्यूड होने वाली है, जिसके साथ उनका मैच होने वाला है, उसको लेकर सेटअप करने वाला है। पर फिर हमने देखा कि Monday Night raw पे ब्रॉक लेसनर नहीं आए और अब जो लेटेस्ट रिपोर्ट सामने निकल कर आ रही है ब्रॉक लेसनर को लेकर वो ये है कि डब्ल्यू के WrestleMania 40 तक तो एटलीस्ट प्लान नहीं है ब्रॉक लेसनर को डब्ल्यू के अंदर वापस लाने के। तो भाई जो भी फैंस ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि रेसलमेनिया से पहले या रेसलमेनिया के करीब ब्रॉक लेसनर डब्ल्यू के अंदर वापस आने वाला है, उम्मीद भाई ना के बराबर ही रखो, क्योंकि रेसलमेनिया के बाद ही ब्रॉक लेसनर के केस में हमको कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिलने वाली है। उससे पहले तो आप कह सकते हो कि डब्ल्यू का कोई भी प्लान नहीं है ब्रॉक लेसनर को लाने के वापस से डब्ल्यू के अंदर। बाकी आगे जो भी ब्रॉक लेसनर को लेकर रिपोर्ट्स आएंगे या अपडेट्स आएंगे या उनके केस पे क्या इंप्रूवमेंट हो रही है वो भी अपडेट्स आएंगे तो मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल ये वीडियो करते हैं खत्म और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं मिलता हूं आपसे न्यू वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर।